डॉक्टर आदित्य, डेंगू को लेकर क्या सिचुएशन है? आप लोगों के पास भी मामले आते होंगे और क्या स्थिति है, एक बार ग्राउंड रियलिटी बताइएगा।
पेशेंट्स इस समय जितने भी फीवर के केसेस आ रहे हैं मोस्टली उसमें डेंगू पॉजिटिव पाया जा रहा है।
ठीक है।
और डेली के मैं ही जो देखता हूँ तो कम से कम पंद्रह से बीस पेशेंट करीब डेली आते हैं, कम से कम। एक जगह पे बात कर रहा हूँ, ऐसे ही अलग अलग हॉस्पिटल्स में, अलग अलग सेटअप्स में अलग अलग डॉक्टर्स पेशेंट देख रहे होंगे। नब्बे परसेंट फीवर के केसेस में डेंगू पॉजिटिव इस समय पाया जा रहा है। कुछ लोगों को चिकनगुनिया या फिर मलेरिया भी निकलता है, बट नब्बे परसेंट डेंगू ही आ रहा है।
हम्म
बट अगर हॉस्पिटलाइजेशन की बात करें तो हर मरीज को हॉस्पिटल में एडमिट करने की जरूरत नहीं पड़ रही है अभी, क्योंकि बहुत सारे लोग को क्या नाम है उल्टियां नहीं है, पेट दर्द नहीं है, प्लेटलेट बहुत ज्यादा कम नहीं हुआ, तो उनका अगर वो कुछ अपने जो हम राय देते हैं उनको और उसको फॉलो कर ले रहे हैं तो वो लोग घर पे रहकर भी रिकवर हो जा रहे हैं।
हम्म नहीं, आप अब ठीक है, मुझे ना आप इजी वर्ड्स में इसके सिम्टम्स एक बार बता दीजिए ताकि लोग जो हैं, एक तो देखिए पैनिक क्रिएट नहीं करना चाहते हम, पैनिक नहीं, हम अवेयरनेस फैलाना चाह रहे हैं।
ठीक है,
सो तो बेसिक सिम्टम सिम्टम्स इसके जो हैं वो प्लीज बताइएगा, जो लक्षण है।
यस यस ठीक है, ठीक है,
दूसरा, वो कौन सी सिचुएशन है, वो कौन सी स्टेज है कि आप जाइए, आप टेस्ट कराइए और आ, संभावना है तो एडमिट हो जाइए। ये एक बार थोड़ा सा एक बार स्टेप बाय स्टेप बताइएगा।
ठीक है,
हाँ।
ठीक है। स्टेप बाय शुरुआत से बात करते हैं। किसी भी मरीज को जो डेंगू में शुरुआत में फीवर होना शुरू होता है, बुखार होना शुरू होता है, कुछ लोगों को बुखार एक सौ दो, एक सौ तीन तक भी जाता है। बुखार के साथ में सर दर्द होना, आंखों में दर्द होना, जोड़ों में दर्द होना, ये कॉमन सिम्टम रहते हैं। ये चीज शुरुआत के तीन से चार दिन तक बनी रहती है। उसके बाद में तीसरे चौथे दिन के बाद से लोगों को ज्यादातर कभी उल्टी, कभी पेट दर्द, ये होना शुरू होता है। अब टेस्ट की बात करते हैं इसमें हम शुरुआत में ही, तो शुरुआत के दो से तीन दिन में डेंगू की अगर जांच करवाते तो पॉजिटिव ज्यादातर लोगों का नहीं आता। तीसरे दिन से आगे के दिन तक डेंगू की जो जांच कराते हैं, जिसको हम dengue N S one test बोलते हैं, इसमें के दो तरह के रैपिड टेस्ट भी आता है जो कि हाथ के हाथ आपको रिपोर्ट मिल सकता है एक घंटे के अंदर, और एक एलाइजा टेस्ट होता है दो उसका, वो टेस्ट आप करवा सकते हैं। तीसरे से चौथे दिन पे वो पॉजिटिव आपको मिल जाएगा अगर डेंगू आपको है।
हम्म
और अगर डेंगू पॉजिटिव आता है तो साथ साथ में आपको अपना सी बी सी का जांच भी करवाना है। सी बी सी में हमें तीन चीजें इंपॉर्टेंट देखते हैं हम, एक हीमोग्लोबिन आपका मिल जाएगा, एक प्लेटलेट की जांच जो होती है वो मिल जाएगी आपको, और T L C count, W B C count वो मिल जाते हैं।
हम्म हम्म
सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण इसमें प्लेटलेट काउंट होते हैं, जो कि हम सबको पता है।
हाँ।
प्लेटलेट काउंट नॉर्मली हमारे जो होते हैं वो डेढ़ लाख से साढ़े तीन चार लाख के बीच में हर इंसान के होते हैं। किसी इंसान के अगर डेढ़ लाख से कम आ रहे हैं, घबराने की जरूरत शुरुआत में नहीं।
क्योंकि शुरुआत के तीन से चार दिन बुखार रहेगा, फिर नेक्स्ट तीन से चार दिन तक, मतलब पांचवें दिन से सातवें आठवें दिन तक आपको प्लेटलेट कम होते हैं और फिर मैक्सिमम लोगों का आठवें नौवें दिन से रिकवरी होना शुरू हो जाता है। ये एक पूरा साइकिल चलता है। अब जो प्लेटलेट कम होने वाले दिन है, पांचवें दिन से आठवें दिन की जो मैं बात कर रहा हूँ, उस दौरान में कुछ लोगों की सिचुएशन लास्ट में जाते जाते तक ज्यादा खराब हो जाती है, उनको उल्टियां वगैरह ज्यादा शुरू हो जाती हैं, पेट में पानी भरना शुरू हो जाता है और प्लेटलेट एकदम रैपिडली कम होना शुरू हो जाते हैं। तो उन लोगों के लिए हम बोलते हैं कि नाम है आपको हॉस्पिटलाइजेशन की जरूरत पड़ती है। अगर आप मुंह से खाना पीना नहीं ले पा रहे सही से, भूख नहीं लग रही, उल्टियां हो रही हैं, पेट में फूलता हुआ दिख रहा है आपको, तो ये क्लिनिकली हम बात होगा जो आपको लक्षण महसूस होते हैं। दूसरा चीज, जांच की बात जो करते हैं, अगर आपकी रिपोर्ट में प्लेटलेट काउंट थोड़े बहुत कम आए हैं, सपोज एक लाख के अंडर आ रहे हैं, डेढ़ लाख से एक लाख के बीच में आए तो घबराने की जरूरत नहीं है। एक लाख के बीच कम, एक लाख से कम आ रहे हैं तो उसको हम रिकमेंड करते हैं कि आप दोबारा से उसकी जांच करवाइए अगले दिन, रिपीट टेस्ट करवाना है।
हम्म
अगर आपको कहीं से खून का रिसाव नहीं हो रहा, आपको पॉटी में ब्लड नहीं आ रहा, यूरिन में ब्लड नहीं आ रहा, ब्रश करते पे आपके गम से ब्लड नहीं आ रहा और बॉडी पे रेड रेड स्पॉट्स नहीं पड़ रहे, तो घबराना नहीं है, ठीक है। बस आपको अपनी जांच फॉलो करनी है प्लेटलेट के और अपने डॉक्टर्स के कनेक्शन में रहना है आपको, जिससे कि जब कभी भी आप प्लेटलेट काउंट का लेवल बिलो हो रहा है, सपोज किसी अकाउंट बीस हजार तीस हजार जा रहा है, तो उनको हम प्रिकॉशनरी बोलते हैं कि आप भाई भर्ती हो जाइए, क्योंकि अगर अगली रिपोर्ट में आपके अकाउंट और कम आते हैं या फिर इतने कम होने के बाद कभी कभी लोगों को खून का रिसाव कहीं में होना शुरू हो जाता है, तो इस केस में हम हॉस्पिटल में अगर मरीज होगा तो उसको हम अच्छे से मैनेज कर पाएंगे, प्लेटलेट ट्रांसफ्यूज की जरूरत पड़ेगी तो वो चीज कर पाएंगे।
ठीक बात। हम्म अब अब एक चीज और बस शॉर्ट में बता दीजिएगा, स्पेशली आफ्टर कोविड इम्यूनिटी को लेकर बहुत बातें होती हैं, और क्योंकि उस समय जिसकी इम्यूनिटी स्ट्रांग थी उसने कोविड को झेला, दो बार तीन बार कई लोगों को हुआ भी और उन्होंने रिकवर किया उस चीज़ को स्ट्रांगली।
हाँ जी,
तो इसका रिलेशन किसी तरह से हमारी इम्यूनिटी से है। दूसरा, लाइफस्टाइल तो नहीं, लेकिन डाइट एक बहुत बड़ा रीज़न। जब हम डेंगू क्योंकि मच्छर के काटने से बार बार जिक्र होता है तो उसमें लाइफस्टाइल को हम कैसे ला सकते हैं, लेकिन हाँ हमारी डाइट कितनी इंपॉर्टेंट है। होता ही है कि भारत में थोड़ा सा जुगाड़ वाला भी एक रहता है ना कि चलिए अच्छा आपको डेंगू है तो आप ये खा लीजिए, वो खा लीजिए, वो पी लीजिए। मैं उस कॉन्टेक्स्ट में पूछ रही हूँ आपसे।
ठीक है। देखिए, जो पहले आपने चीज पूछा इम्यूनिटी को लेकर के, देखिए इम्यूनिटी का डेंगू का किसी भी बीमारी में इंपॉर्टेंट रोल होता है। जो लोग का इम्यूनिटी कम कम होता है, ऐसे लोग मतलब या तो बुजुर्ग लोग जिनकी उम्र सत्तर साल से ऊपर है, या फिर ऐसे लोग जो पहले से बी पी, शुगर, हार्ट के मरीज हैं, ऐसे लोग को इम्यूनिटी थोड़ी कई बार कमजोर होती है। तो ऐसे लोगों को हम बोलते हैं कि अपनी आप चीजें कंट्रोल रखिए, अपनी दवाइयों को प्रॉपर इस्तेमाल करिए जो आपको डॉक्टर ने बताया हुआ है, जिससे कि आपका शुगर कंट्रोल रहे, बी पी कंट्रोल रहे, हार्ट की चीजें वो कंट्रोल में रहे, जिससे कि और कोई बीमारी ऊपर से हो रही है तो आपके ऊपर ज्यादा हावी ना हो पाए।
पहली चीज।
ठीक है।
दूसरी चीज क्या नाम है, अगर डाइट की बात करते हैं अगर, तो डाइट बहुत इंपॉर्टेंट है हर चीज में।
हम्म
अगर आप सही डाइट लेंगे तो आपकी बॉडी अपने आप में हेल्दी रहेगी, क्योंकि हमारी बॉडी की अपने आप कोई भी इन्फेक्शन से फाइट करने की टेंडेंसी इंप्रूव हो जाएगी। अगर आप अच्छी चीजें नहीं खाएंगे, अच्छी चीज का मतलब होता है फ्रेश फल खाना, फ्रेश सब्जियां ज्यादा खाना, अच्छे से अपने आप को हाइड्रेट रखना।
ठीक है,
डेंगू में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है हाइड्रेट रखना अपने आप को। आप ज्यादा से ज्यादा अच्छे से ओ आर एस का पानी पी सकते हैं, घर में कुछ नहीं तो नारियल पानी पी सकते हैं। अच्छे से हाइड्रेट रखने में आपकी बॉडी अच्छे से जल्दी रिकवर होगी, तो वो इंपॉर्टेंट होता है।
ठीक ठीक, बहुत अच्छी बात आपने कही। हाइड्रेट रहना बहुत ज़रूरी है, स्पेशली विंटर्स में लोग पानी कम पीते हैं, तो पानी बहुत पीजिए।